Welcome student, SubhashEnglishSchool, digital lecture class third mathematics chapter 4 long and short with worksheet. Chapter 4 long and short. Long means लंबा एंड शॉर्ट मीन्स छोटा। आपको दो पिक्चर दिखाई दे रही है। तो फर्स्ट पिक्चर जो है इधर गर्ल्स, जिस पिक्चर में गर्ल है वह बोल रही है Lali is selling things at her father's shop, a farmer comes to buy a rope. So the farmer measure his arm with the rope and Lali gives him 7 times that much rope. Measure your arm and your mother's arm, what is the difference? जो गर्ल है उसका नाम लाली है, वह उसके पापा की शॉप पे, फादर की शॉप पे बैठी है। वहाँ फार्मर आता है रस्सी खरीदने, तो वह फार्मर उसके हाथों से उस रस्सी को नापता है। उसे चाहिए सेवन टाइम्स, सेवन टाइम्स लाली के हाथ से सेवन टाइम्स बड़ी उसको वह रस्सी चाहिए। तो इस चैप्टर में आपको हाइट के बारे में बताया जाता है, लंबा छोटा और लंबाई किस चीज़ की लंबाई होती है। जैसे हम लंबे आ, किसी इंसान को देखते हैं तो सब अलग-अलग होते हैं, कोई लंबा होता है, किसी चीज़ को देखते हैं जैसे स्केल में मेज़र करते हैं, ऐसे ही इसमें लॉन्ग एंड शॉर्ट के बारे में आपको बताया है। How long is a metre, हम मीटर में कैसे नापेंगे? तो how long is a metre, metre में हमको कुछ चीज़ खरीदनी, हम मार्केट जाते हैं, जैसे कि हमको हम बोलते हैं कपड़े अगर मीटर में दीजिए, शॉप पे जाते हैं कहीं तो a metre is equal to 100 centimetre. One metre, one metre किसके इक्वल होता है? 100 सेंटीमीटर के। तो आपको इसमें वन बॉय और वन गर्ल दिख रही है। येलो कलर का जो कुर्ता पहना है वह बॉय है, वह बोल रहा है I want to make a long kurta. Shopkeeper से बोल रहा है कि मुझे एक लंबा कुर्ता चाहिए। तो शॉपकीपर बोलता है take 2 metres cloth for your kurta. आपका कुर्ता, आपका, आपका कुर्ता 2 मीटर्स में, 2 मीटर्स में रेडी होगा, कपड़ा चाहिए 2 मीटर का। फिर वह गर्ल बोलती है and how many metres for a long skirt for me, मेरी स्कर्ट के लिए मुझे कितना लंबा, कितना मीटर लंबा कपड़ा चाहिए। तो शॉपकीपर बोलता है यू नीड 3 मीटर्स, आपको 3 मीटर्स चाहिए। Let us make a metre rope rope you must have seen shopkeeper measuring cloth with a metre rod. उसके पास आपको मीटर रॉड दिख रही है जो जिससे वह कपड़े को नाप रहा है।
How much is a centimetre. अब हम सेंटीमीटर की बात करेंगे। आपको लिजार्ड दिख रही है पिक्चर में, लिजार्ड कितने मीटर लंबी है ये हम कैसे पता करेंगे? तो एक स्केल के मेजर से। नीचे ही ऐसे लीफ दिख रही है और एक क्यूबॉइड दिख रहा है, हाँ डाइस और वैक्स पेन दिख रहा है। इससे रिलेटेड हम फिलअप सॉल्व करेंगे। यहाँ से आपको आपकी नोटबुक में राइट करना है, ये आपकी वर्कशीट है। Question number first, filling the blanks. First fill up है the match stick is 4 centimetre long. ये कैसे पता चला? उस पिक्चर में मैच, मैच स्टिक दी हुई है, हमने स्केल से उसका, स्केल से उसको मेजर किया तो उसका सेंटीमीटर कितना आया? 4 सेंटीमीटर। सेकंड है the die is 1 centimetre from every side. जो डाइस बताई थी आपको वह सब तरफ से 1 सेंटीमीटर लंबी है। Third, the lizard is 13 centimetre long. जो लिजार्ड थी उस पिक्चर में वह 13 सेंटीमीटर लॉन्ग है। Four, the leaf is 4 centimetre long. तो लीफ कितनी है? 4 सेंटीमीटर लॉन्ग है। The wax colour is 7 centimetre long. जो वैक्स कलर है उसमें वह 7 सेंटीमीटर लॉन्ग है। Question number 2, how many cups can be placed in a line on this table. आपको जो पिक्चर में टेबल दिख रही है उसमें कितने कप्स एक ही लाइन में आ सकते हैं? 3 कप्स ड्रॉ है, तो हम आंसर में लिखेंगे 10 cups can be placed in line on this table. तो इसमें 10 कप्स आ सकते हैं, आपको 7 कप्स और ड्रॉ करने हैं। जब आप आपकी नोटबुक में राइट करोगे तब ड्रॉ करना। Question number 3, how many pots can be placed to reach the tree branch. Picture में आपको ट्री दिख रहा है और नीचे 2 पॉट्स रखे हैं, तो अब वो पूछ रहे हैं क्वेश्चन में यह है क्वेश्चन कि हमको ब्रांच तक पहुँचने के लिए कितने पॉट्स लगेंगे। आंसर लिखेंगे हम 5 pots can be placed to reach the tree branch. हमें 5 पॉट्स और 2 है तो 3 और हमें बनाने पड़, रखने पड़ेंगे उसके ऊपर, तो आप 3 और बनाना आपकी नोटबुक में। Question number 4, how many shirt can be hung on this wire. इस वायर पे कितने शर्ट हम टांग सकते हैं? तो आंसर लिखेंगे हम 4 shirt can be hung on this wire. इस पे 4 शर्ट टांग सकते हैं। 1 टंगा हुआ है, 3 और आपको बनाने हैं। Question number 5, what are the little lines on the scale. Little line on the scale, scale में लिटिल लाइन कौन सी है?
The little lines on the scale are used to measure short object. Little line का क्या यूज है? तो लिटिल लाइन का Short ऑब्जेक्ट को मेजर करने का, मेजर करने के लिए यूज होती है। Which is longer, thumb और लिटिल फिंगर? हमारे थंब और लिटिल फिंगर में से कौन क्या लंबा है? तो आंसर में लिखेंगे thumb is longer than little finger. हमारा थंब लिटिल फिंगर से लंबा होता है। Question number 7, measure your arm and your mother's arm, what is the different? आप आपकी मम्मी की आर्म और आपकी आर्म को मेजर करना, दोनों में क्या डिफरेंस होता है? अगर हम आंसर में लिखेंगे mother's arm is bigger than that of me, हमारी आर्म से हमारी मम्मा की आर्म बड़ी होगी। Question number 8, match the correct length. हमको मैच करनी है। लेंथ ऑफ फर्स्ट है length of an earthworm, earthworm 10 centimetre. Second है height of a child, height of a child 1 metre. Third है width of a finger nail तो 1 centimetre. Length of a sari 5 centimetre and distance 5 metre. Distance from home to school 2 kilometre. Thank you student, आपको अच्छे से इसे नोटबुक में राइट करना है।